कि आज 22 अगस्त को जार 22 है कि समभार का दिन है और आज का अनलेसिस हम स्टार्ट करते हैं तो आप आपके सामने जो कार्टूम देख रहे हो उसमें एक तरफ तो दिखाया गया है कि जैसे फ्रीबी दी जा रही है टेक्सपेर्स को ठीक है दोसी तरफ दिखाया गया है कि किस परीसिवर्फ का दूसारे से जो संय जहाते हैं उसमें बाहों साथ स्ट्रीजिच बाहU सारी हेल्प दिए जाती है इनसेंटिफ दिए जाते है तो यह जो निए कि यहां पर साथ में यहां चीज़ कितनी चीजिश कर सके मनी के थू है इस तरीके का सपोर्ट प्रोवाइड किया जाना कितना उचित है ठीक है और साथ में ही जो freebies हैं वो freebies क्या सही उचित हैं या फिर freebies हैं वो merit goods तक ही होनी चाहिए तो काफी इसके उपर debate चल रही है काफी जिनों से एक और टापिक बना हुआ है तो इसमें बताया जाता है कि काफी बाजबा फ्रीवीज प्रवाइड कर रहे हो तो आप DPSP को फिल्फिल भी कर रहे हो तो काफी बाजब सुप्रिम कोट भी चीज के अंदर अपना जो पॉइंट रखता है तो बोलता है कि काफी लोग को फ्रीवीज लग रही है क्योंकि जब अभी कोवीट था तो उस टाइम पर जो भी डिस्टिबिशन चल रहा था ठीक है पॉब्लिक डिस्टिबिशन की तौर पे है और भी इतने भी चीज़े हो रही थी वह सबी चीज जोने काफी हद तक हमारे देश को बचा नहीं है लेकिन फिर भी फ्रीवीज को क्या उचित है का गलत है उसके लिए कमिटी के फॉर्मिशन की बात कही जाना या रिकमेंडेशन दी जाना अपने आपने पहले एक आर्टिकल आया था उसमें बताया था कि यह तरह से एंक्रूच्मेंट है मतलब जो इस्टेट्स की तरह कि on शार नमी मतलब एक कर दो करने कि सकता है तो यहीं था पूरा फूर्वीज के रीगारें। सब्सक्राइब कर दिया गया है तो इससे क्या मतलब है तो इंडिया के कंटेक्स में आप इस चीज़ को देख सकते हो जब वहां से न्यूज हुई है तो इंडिया के अंदर इसका क्या स्टेट्स है तो बताते हैं कि जैसे सक्षन 377 एक रूल चला रहा है सिंगापूर के अंदर भी चल रहा है तो अब इसको बोला गया है कि सिंगापूर इसको रिपील करेगा है ना क्योंकि काफी ज़्यादा प्रोटेस्ट वगरा चल रहा था पूरा सेविल सुसाइटीज की द्वारा और उसमें बाद में रिसेट किया गया फाइनली की जो यह ह तो यहां पर हम चलते हैं तो इसकी सिंगापूर की सिंगापूर काफी फिरमास अदेगा मलक का स्टेट के पास में पढ़ता है और यह काफी जाता है निस्पक्ष होने के उज़र से भी काफी बार यहां पर आप इटिशन के तौर पर इसको इटलाइज किया जाता है और काफी जाता मिटिक्स वगएरा जो होती है वो यहाँ पर होती है और इक तरह से में बोल सकते हैं कि यह आपकी जो मिडिल जो जीरो डिग्री लाइन है उसके जस्ट उपर ही है हलका सा यह है और इंडिया से इसका स्टेटस है और यहीं पर पास में पिर इंडोनेशिया है मैं लगका स्टेट है तो चॉक पोईंट के आस पास यह पाया जाता तो काफी सिग्निफिकरन्स है इसकी लोकेशन का भी अपना आप में जो बारे में हैं और यहां की इंपोर्टन जो जागे हैं इसके बारे में बतारा का श्याइप की नहीं होगा एक तरफ से कुछ नहीं होगा ठीज को समदना पड़ेगा और इसमें बोला है from our point of view जैसंकर जी बोल रहे हैं दुबारा से पहले भी इन्हों ने इसके बाले में काफी कुछ बोला है from our point of view we have been very clear that if you have to build a relationship then there has to be mutual respect each one will have their interests and we need to be sensitive to what the concerns are of the other party तो ये गल्बन वैली के अंतर जो issue हुआ थार उसके बाद काफी ज़्याद एक stand-up सा है और काफी ज़्यादा दिक्कत है अभी है इंडिया और चाइना की रिलिशनस बहुत जाद अच्छे नहीं है और इसी के रिगार्डिंग बार-बार जैसे इंकरजी अपनी बाते रख रहे हैं अभी उसके रिगार्डिंग वापिस कमेंट भी आया था चाइना की तरब से उनके फॉर्वन जो इसपक पर संथे उन्होंने बोला था कि ऐसा कुछ नहीं है हम एसीन एरा देखना चाते हैं तो एक तरह से हमें कमाइंड होके आना पड़ेगा आने जैसा है तो जब वो किया जा रहा है तो ऐसी कंडिशन के अंदर हम कैसे मान ले कि कि वन वे इस टीट यह है और हम अच्छे प्रयास करेंगे तो यह रिलेशन अच्छा हो जाएगा इस नोट पॉसिबल ठीक है तो इसमें बताया कि दिसरिगार्ड किया गया पैक्ट को कुछ पैक्ट हुए थे इंडिया की बीच में पाहले जैसे 1990 में पैक्ट हुआ था क्या पैक्ट हुआ था तो देखो जैसंकर जी ने बोला है इंडिया चाइना हैव एग्रिमेंट गोइंट टू नहीं है बहुत तरफ से दोनों तरफ से संसिटिव होना पड़ेगा एक दोनों कंट्रीज काम कर बाएंगी तो बता रहे हैं दे चाइनीज है डिस्रिगार्ड एट मतलब जो यह था प्रैक्ट था इसको डिस्रिगार्ड किया है यूनो वाट हैपन इंदा गलवन वैली की बात कर रहें जो हुआ है अभी फ्यू यहस बैग लब्लम है नॉट बिन चल रहा है एंडिया और चाइना के रिलिश्यंसिप की बीच में और उनने बताया था कि एक्स्ट्रेम्ली डिफिकल्ट फेज है आफ्टर बीजिंग हैस डन था जो भी उन्होंने बॉर्डर के उपर किया है और इंपेसाइज किया था एशियन सेंचुरी यह आपको लेके रहेगा है ना और आगे जाके चीज़े सही होंगी और लाइक देट है ना तो यह सब कुछ इसके बारे में था और इंडिया और चाइना के एश्यू को मतलब यह रेज कर रहे हैं और अपनी बात रख रहे हैं काफे रिप्लाय भी चाइना की तरब से आ रहे है लेकिन उनक आपको बता दू मैं यह गलवन वैली थी लॉकिषी नहीं जो है पर यहां पर यह लियु « आर यहां परण्च है, यहां पर रहे हैं यह घृसके बिल्कुल पार में गऑंग्ल वैली है और यह पैंगॉंग फैंगॉव्ग लेक है यह थे, अच्छे आपको आज रखना है , यह मैं आपको पहले बता वे दी थी ती यह मैं आपको पहले बता ही ती है यहां पे गलवन नाला जंक्शन है तो गलवन हमने कहीं पी पताया था और यह मुत ओलट बेग लोडी शड़क बन रही है और उना डारबुक करके तो उसके रिकार्डिंग्ट अप्थ बोके रिजा I और लेहे जो है यहाँ पर है तो और जो है पर पंगॉंग सो लेक है उसमें finger 4 और finger 2 एरिया आपको अच्छे से मैं बता दिया है और line of actual control is this red line तो यह red line line of actual control है उसके बाद थोड़ा और इसको गराई से देख लेता है जब हमको मौका मिली रहा है तो यह जो पूरा एरिया है वाक्षाइचीन बोला जाता है और यह 32 एंड 244 32 जार के असपास इसको एक किलोमेटर का एरिया है ऑक्कुपाइड कर लिया गया है चाइना के किलोमेटर का इरिया काफी बड़ा एरिया है गिलंगे बल्कें बल्कित स्तान जो है और जो आपने मैंप में लेके चलते हैं अपना पार्ट बताता बाता है पाट है इंडिया का यह टेका है क्योंकि इससे जपरन हतिया लिया गया था occupied by the Pakistan since 1947 तो इस इस गिलगित बलक्तिस्तान रीजन और यहीं पे सियाचीन है यहाँ पे की सियाचीन की हमारी लडाई हुई थी यहाँ पे सियाचीन वाला एरिया है पूरा ठीक है इस चीज़ को ध्यान रखना है गलवन वैली अगेन, लाइन अफेक्षिल कंट्रोल अगेन होटे स्पिंग्स अगेन, पैंगॉंग लेक अगेन ठीक है तो यह सब कुछ ध्यान रखना है आपको और यह सियाचीन ग्लेसियर आपका है दिस इस दक्षाई चीन और सक्षम वैली बहुत इंपोर्टेंट जगह है, दिस एरिया इस कोल्ड सक्षम वैली सक्षम वैली का जो एरिया है, लगबग सात जाइसको एक किलमेटर का एरिया है और इसको भी इल्लेगली पाकिस्तान ने चाइना को 1963 में दे दिया है आपको पूरा स्टेटस समझा गया है, this is गिल्कित ब्लकिष्तान 1947 में पाकिस्तान और इंडिया से ले लिया गया हमरा ये पाथ है ठीक है, और यहां पर जम्हू कस्मीर है यहां पर जम्मु कसमीर है, this is LOC, this is line of actual control ठीक है, this is line of actual control ठीक है, and this is something called line, sorry, sorry, again sorry, LOC means L.A.C. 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 और यह लिए लिए बलतिस्तान है और सारी लोकेशन हमने देख ली है तो इस इस आरे मैप भी देख लिए है अब नेक्स नूज को पर चलते हैं तो नेक्स जो न्यूज है वह बोल रही है स्कैप GST ऑन अनब्रांड़ फूड आइटम गहलोध राइट टू निर्मला शितरव लेकिन इसको प्रॉसर करके पैक करके लिए जा रहा है तो उसके उपर इगलोध ने बोला है कि अभी खतम हुआ है बहुत ज्यादा फ्रेजाइल कंडिशन है लोगों की इतनी है नहीं लोगों के हाथ में जो है डिस्पोजबल बहुत कम है तो ऐसी कंडिशन में इस तरी के इसको की पूरी सोसाइटी कंजूम कर रही है टैक्सेशन लगाना इस नॉट करेक्ट इस इस नॉट राइट और आमने पहले भी इसको जीएश्टी काउंसिल में भी इसको अपोज किया था ये भी बता रहे हैं साथी में जो हमारी गैलोग जी है वो रास्ता की जो चीफ मि लोगों की इनकम कम है फ्रजाइल कंडिशन है लोग है जो वल्डरबल सिचुएशन में है ऐसे में वो चीज़े जो हर इंसान कम जो से कम जो तब काभी जिसको कंजूम कर रहा है इस तरीके की चीज़ों के उपर आपका जीएस्ट को लगा दिया जाना इस सही नहीं है ये हम जीएस्टी को दिख लेते हैं पहले भी हमने काफी बाद दिखा है जो जीएस्टी है यह वैल्यू एडिट टैक्स है और होता क्या है और मोस्ट गूड्स और सर्विसेज जो की डॉमेस्टिक कंजमिशन में जो चीज़े यूज में आ रही है उनके उपर लगाया जाता ह जीएस्टी पेड़ बाइदा कंजुमर्स बट इट इज लिमिटेट टू गॉर्मेंट बाइदा बिजनिस सेलिंग दा गूड्स और सर्विस कंजुमर पे करता है लेकिन जो बिजनिस सेल कर रहा है इस सर्विसेज वगरा को वो इसको फॉरवर्ट कर देता है कहां पे यह नेरी बातिए लिए आदर 1977 से प्रभावी हुआ और पता है आपको स्टार्टिंग में GST जो था मतलब GST जो नेटवर्क था वो ये इनफोसिस के हाथ में है और मतलब उस टाइम पे बहुत जादा प्रावलों ही थे तो इस टार्टिंग में लिएक जो अगरा बहुत था बट अब आप देख रहे हो कि पर मन्त GST जो है अल्मूस्ट ली वन लाग करोड को क्रॉस कर रहा है काफी बार तो अच्छे अपनी रिकॉर्ड हाई जा रहा है वन पट फाइव लाग करोड से उपर तो इस तरह से यह इसके रावन में है ना देख लेना आप एक देखली डा अब अब यह इसके पर पर ऊपर तो काफी ज़्यादा बीकेश हो इस वज़े से और काफी ज्यादा नैट्वक भी अप सॉलिड होने लगा है और सब चीजे से पुरी मतलब की हर्चीज को एक ताइट लिया जा रहा है तो इस वजह सब चौदाब पंदर लाग करोड का जो कि अपने आप में काफी सब्स्टेंशियल होगा और जो कि हमारा बजट अभी थर्टी नाइट करोड का था लास्ट यह तक आई तो मतलब काफी सब्स्टेंशियल यह जो चीज़ा इसको बैक अप करेगे और बजट भी बढ़ सकता है जो अगे हम चलते हैं Central GST to cover exercise duty अब मतलब क्या क्या इसने cover कर लिया है वह सब जी जा रही है ना Article 246 A इसके पावर तो टेक्स जूट्स लगाने की नैक्स समय पास जो न्यूश है वो है फोसीबल आधार वोटर आईडी लिंकिंग तो आपको बता है आधार वोटर जो है आईडी गो लिंक किया जा रहा है इसमें ECI द्वरा केम्पेंग चलाए गया है काफी लोग के लिंक भी आपको मिलाकर है समझ जाने वाले हो प्रॉटार करने के लिए प्रभाइज करने के लिए यह सब सकता है तो ऐसी कंडिशन में आधार वोट रहे की ID linking is not okay काफी लोग ऐसे बोल रहे हैं जो पोच करते हैं वहीं पर जो लोग support कर रहे हैं और वो बोलते हैं कि actually this is not for मतलब कि ऐसा हमारे ऐसा कुछ नहीं होगा और यह जो purpose है finally वो यही है कि जो भी double voting होती है जो भी सिस्टम के अंदर है और अभी भी हम अच्छे से नहीं जान पा रहे हैं जो वोट दे रहा है उसको उसको जानना चाहते हैं तो अभी देख लिखा हुआ है election commission of India ने एक campaign इस्टार्ट किया था एक अगस्ट को और voluntary linking of आधार काड की regarding voter ID से और इसमें क्या हुआ हुआ है अब तक 11 तारिक तक इन लोगों ने कलेक्ट कर लिया है मतलब data connect कर दिये हैं दोपन पांस कर लिया है election commission of India इस्टार्ट को एक अगस्ट को linking of आधार काड इटेल विद वोटर आईडी करना है तो इसमें क्या आपोस करने वाले काफिया है तो इसमें क्या बिहाव पर ही जा रहा है तो इनको फॉर्स किया जा रहा है तो किस चीज के लिए फॉर्स के जा रहा है कि आप ऐसा कीजिए ही मतलब अपने आधार को linking कीजिए तो इस ते को दिखा रहा है despite clarification from various government authorities that linking of आधार with voter identity card is voluntary there have been instances of people being born by the booth level officers that their voter ID would be cancelled if the linking is not done तो इस तरह की चीज़े की जा रही है तो जैसे यह news में था और मैंने इसकी दोनों पहलों आपको बता दिये हैं अब हम next news के उपर चलते हैं news in numbers हैं कुछ उनको देख लेते हैं क्या है news in numbers तो अभी cattle disease है वो बहुत ज्यादा चल रही है viral cattle disease है जिसमें 7300 100 number of the cattle who have died so far तो lumpy skin disease चल रही है इसके विज़े से काफी antistates के इंदे काफी जानवर मर गए है हैं lumpy skin disease होती क्या है contagious disease है इसमें की viral disease है जो affect कर दिये cattle को it is transmitted by the blood feeding insects blood feeding insects जो होते हैं इसके फीवर हो जाता है और nodules on the skin हो जाते हैं can also lead to the death और बताते हैं about 74,000 लगवाग 74,325 cattle have been affected in Punjab इतने सारी यहां पर कुछ रात में फिर रास तान में फिर इसके बाद जम्मों काफी जगा affected हो जानवर इतने जानवरों की death हो चुकिए और यह viral disease है ध्यान ठाखना है lumpy skin disease आ सकती है जैसे foot and mouth disease बागर आ जाया करती थी पहले exam न वैसे ही lumpy skin disease के आने की possibility भी है और देदीजे यह किसके दूर टांस्मिट हो रही है blood feeding insects के दूर टांस्मिट होती है और इसके अलावा इसके बारे में viral disease है एक तरिके से है न तो यह हो गया अब अगला है कि 44500 in flowing equities तो उंडिया हमाई लिए इतना कोई काम का special है नहीं अब हम देख लेते हैं थोड़ा सा जो मैनुवल स्कंजिंग वगरा जो होती है न उसके रिगार्डिंग तो इसमें क्या होता हैगा इसमें है क्या वकुल मिला कर देखते हैं लोग सब आमें अभी एक सर्वी वगरा कंडेट करा गया और 347 वरका सब तक इनकी डैस होती है तो इसके रिगार्डिंग बहुत लगातार अपने यूज में बना रहता है तो थोड़े कुछ आंक्रे वांक्रे देख लेते हैं तो इसमें यहीं है कि सबसे ज्यादा जो है यूपी बहुत ज्यादा प्रभावित है इसमें दिखा र सबसे तो यहां पर देखने को मिलता है तो यह कुछ आंक्रे दे रखाए कुछ डाग्राम देख सकते हैं तो यहां पर देख सकते हैं तो आंक्रे हैं अब हम नेक्स्ट चलते हैं यूज के उपर डैली पूलिज ने है वह क्या किया है यूज ओप फेशिल एक और्गनेशन प्र मतलब कि इंसान के ऊपर आप आप कर सकते हैं इससे इंसान को आप फॉल्स इंसान मान सकते हो यदि इंसान कोई सब्सक्राइब करना चाहिए यह स्थेट यदि किसी का इक्प्लूजन आप चाहिए तो आन वे है तो थोड़ा इसको कॉशिसली लेनी के लिए होता है ऐसा ऐसा बताया जा रहा है हम देख लेते हैं क्या होता जा रहा है तो अभी एक RTI का response आया जो कि इंटरनेशनल इंटरनेट फिरम फाउंडेशन के द्वार रिवील किया गया है कि देली पूलिस ने इसके थूब काफी बच्चों को मतलब की खोजने में अभी हेल्प ली गई इसकी फिर बाद में उसको क्या किया जाता है डाटाबेस के थूब आपके फिश्चिप प्रफाइलिंग करके डिजिटल मैप बनाके आपके फिश्चा एना सॉरी तो देली पूलिस ने फर्स्ट अ ली हाइए जो भी केस विस्फा उसमें तो हुआ किया फिर में इसमें इसमें फार्त धबिन अनुन देखना इंपोटन चीज यहां पर है एक्स्टेंसिव रिसर्च इंट इंट तो इस ने फाल्स नेडिव और फोस्नेगेटीव और ने वरफ यह वह जाता है विस नोट वे technology can also be used as a tool to facilitate state-sponsored mass surveillance तो state-sponsored mass surveillance करने के tool के तूर पे भी इस technology को यूज में लिया जा सकता है तो जब ये technology आ रही है तो अच्छे से इसको focus के साथ लेके आना होगा ठीक है थोड़ा cautious रहना होगा तो यही था इस के अंदर अर थोड़ा सा एक है non-fungible token अच्छे से आ रखना है काफी important है nfts are digital assets whose ownership is verified through transactions records stored on blockchain और आपको simplified इसको कर दूँगा पहले मुसको दिख लेते हैं कोई जैसा artwork होता है कोई digital of stars होते है और कोई चीज होती है तो उनको commonly हम trade करते हैं nfts के अंदर open seeker करके है ना ये क्या है एक largest nft marketplace भी बन चुका है आपको बताओ तो अविता बच्चने अविबंस राय बच्चने जी की कविता को अपने आवाज में बूल के कुछ ने उसको भी एजे nft convert किया है तो हम बोल सकते हैं कि जैसे हमारे पास physical assets होते है like हमारे पास physical assets होते है हमारे पास gold होता है या physical जो भी चीज़े होते है car होती है ये सब हमारे physical assets है ऐसे ही हमारे digital assets भी हो सकते है तो वही होता है nft तो digital assets होता है उनको आपस में trade करना उनको आपस में खरीद फ्रोग करना उनको आपस में sell करना ये सब चीज़े करना this is called nft मतलब कि आप digitally कुछ create करते हो, खुदका एक asset, ठीक है, उस asset को आप जो भी करते हो, तो that is con does, actually what, NFT, NFT are digital assets, whose ownership is verified through transactions records stored on blockchains, तो समझ गए हो गया आप में इस सब से अब है न, तो आगे दिखना है, earlier this year the platform was valued at over 13 billion, 13 billion का platform था, after raising around 300 million in venture capital, by August 2022 based on the Ethereum blockchain data, OpenSea was used by 2 million traders, तो इसमें बताया गया है कि OpenSea was used by 2 million बीस लाग traders के दार यूज में लिया गया है, जिसमें कम से कम एक बार उन्होंने ट्रांजिक्शन जरूर किया है, तो in future यह काफे जादा लाइट में साजी चीज़े रहेंगी, हो सकता है कि यह technology जो होती है, in future ब आगे निकल जाए बहुत जादा इसको utilize किया जाने लगे, वो सकता है कि खतम भी हो जाए, तो यह सब depend करेगा कि किस तरह से किस direction में हम बढ़ रहे हैं, इतना ही useful रह पाती है, क्योंकि कि किसी चीज़ की utility के बिहाफ पे ही क्या वो sustain कर पाएगी या नहीं कर पाएगी, इसक और government ने बोला है कि data protection बिलका हम दुबारा reintroduce करेंगे with काफी इसके अंदर परिवतन करते हुए, तो तब तक हमारे पास कोई data protection बिल नहीं है, हमारी काफी बड़ी country है, काफी बड़ी country में पहुत सारी लोग है, उनका data है, data new oil है, data बहुत जदा important है, data कंपनियां बहुत misuse पी किया जा रहा है, लोगों को, तो भावित भी किया जा रहा है, उनके data को युदि लेके, तो अभी हमारे लिए data protection बिलो, ऐसे बहुत जदा important हो जाता है, कि हम अपने आप में बहुत बड़ा market है, जितने भी companies हैं, उन सब की इस्ता भी companies के लिए, क्योंकि हमारी 140 करोड की data भी ताक पे है, या फिर misuse होने के लिए vulnerable है, तो इस वजह से जल्दी से data protection बिलो को लाना जरूरी है, तो government जल्दी इसको लेके आएगी, यसी काफी जंबा होना है, देख लेते हैं थोड़ा इसके बारे में, पहले वाले को अटा दिया गया है, अभी वापिस ले लिया ग बिल था पहले, तो इसको अटा लिया गया है, तो यहां पर बताया गया है, one way to understand the decision is to back to the genesis of the law, कहां से इस चीज़े निकल रही है, data protection बिल वागरा तब चीजों की चीज़े निकल कहां से रही है, तो इसका genesis आपको पताया है, काफी famous से case है, case put to Swami versus union of India का case है, where the court held that the right of privacy had both positive and negative aspect, the right of privacy के positive and negative aspect दोनों होते हैं, case put to Swami का case काफी famous है, case है, and right to privacy के लिए बहुत ज़्यादा जाता है, और जो positive aspect है, positive, जो privacy होती है, बहुत है positive and negative aspect, तो जो positive aspect है, वो क्या बोलता है, the former, implied that need for the state to actively take measures to protect an individual's privacy, यह responsibility है, सरकार की, state की, this is the responsibility of state की, वो individual जो है, उसकी privacy का protection करे, अब दिखने था, scope of law क्या है, the growing importance of the digital economy, मैंने बता दी आपको पहली, and the broad scope of the proposed law also contribute to the contestations between stakeholders as the law was being deliberated, तो, तो मतलब कुन मिला कि stakeholders के बीच में काफी ज़्यादा लड़ाई जगड़ा है अभी, state holders में कौन को ना सकते है, government हो सकती है, state holder, company हो सकती है, state holder, हम लोग जो है, जिनके काफी जाता contestations होने के जासे, थोड़ी problem है, ठीक है, तो, ये scope of law, इस विज़े से मतलब हर चीज़ को हर मतलब industry का भी ध्यान रखा जा सके, लोगों का भी ध्यान रखा जा सके, इस विज़े सको आप इसले के comprehensive law लाने की तयारी चल रही है, ठीक है, क्योंकि ऐसा नहीं कि मा देनी है बगर बगर तो चीज़े इसके अंदर आती है, ठीक है, तो इससे क्या होगा, इससे ये भी हो सकता है कि जब लॉग आएगा, बता रहे हैं इस law के बारे में कि जब आएगा data protection law, तो उसमें हो सकता है कि ये promote करेगा regulatory certainty को, तो उससे क्या हो सकता है, नई possibility increase हो सकती है इस चीज़ की data के flows के और growth of the data processes business, data processes business भी एक नया field हो सकता है अपने आप में जब लॉग आएगा, क्योंकि regulatory certainty को ensure करेगा, ऐसी condition में data process business भी start हो सकता है, इसके भी मतलब कापी संभावना है, उसके लाबा, for the state, a law could limit inclusive data processing by state agencies, but it could also promote geopolit geopolitical, strategic and regulatory interests, similarly the individual could benefit by the restrictions on harmful data processing, इस सब चीज़ individual को भी फायदा होगा, इस सब चीज़े बताएगा, यह इसके अंदर है ना, finally, उसके बाद, इसमें कुछ important चीज़ है, तो way forward के अंदर लिखा हुआ है, कि way forward क्या होना चाहिए, इसको हम वैसे देख लेते हैं, okay, तो जो way forward होना चाहिए, on the first issue, तो वैसे बोल रहा है, government has suggested that it will introduce multiple legislation comprising a new comprehensive legal framework, this is right approach, ठीक है, trying to fit all the objectives related to the digital ecosystem और even data governance into the bill would be a mistake, अला को मिला के आप बात यही की जा रही है, कि हम सारे provision से एक particular bill के अंदर नहीं करेंगे, इसके लिए हम अलग से comprehensive legal framework वगरा बना देंगे, लेकिन सबी चीज़ों को एकी bill के अंदर fit कर देना is not possible, not feasible, तो government नहीं यह बात भी government कर रही है, कि उसके लिए हम अलग से comprehensive legal framework बना देंगे, बट बिल के अंदर हर चीज़ों को introduce हम नहीं करेंगे, आगे यही बोल रही है, कि जो personal data protection bill है, उसके उपर दूसे बड़न आपको निडालने है, और objectives आपको निडालने है, कि और भी चीज़ों को उसके deal with issues, तो जो अलग issues उनके साथ separate law बना देंगे हम, बैसा नहीं कि हर चीज़ों को हम उसके उपर ही burden बना दे, क्योंकि उससे काफी complicated हो जाएगा, जो law है वो, जो bill है वो, ऐसी condition में दिक्कत आएगी हम, तो यह सब इसके अंदर बताया हुआ है, आगे जाके बताते हैं, जो second due to its perceived unwiability in the Indian context, तो इसको जाएतर हमने यूरोप की तरज़ पर बनाया था, जो पहले हमने product draft किया था, लेकि इंडिया के लिए unwiability इसकी हो जाती है, on their behalf of काफी लोगा ने इसको criticize किया है, for instance, creating a cross-sectoral data protection entity with the power to take significant coercive action is seen as problematic given the rule of law, capacity and regulatory constraints in India, मैं लापकुल मिला के बोल जाएं कि यूरोप की तरज़ पर बनाया गया है, लेकि इंडिया के अंदर इसकी unwiability हो जाती है, जाकि like जैसे की, तो सेक्टरल data protection entity को introduce करना हो, काफी जगा है, हमें problem भी create करेगा, यह सब उचमी बताया गया है इसके अंदर, तो इसका आप देख लेना, finally हम इसको conclude करते है, data protection को, data protection is the process of, क्या है data protection की definition, data protection is the process of safeguarding important information from corruption, compromise or loss, ठीक है, तो data protection एक process है, जिसकी तुरूइच की जाता है, इसकी को safeguard की जाता है, safeguard की जाता है, safeguarding दी जाती है, important information from corruption or compromise or loss से है, data is the large collection of the information that is stored in a computer or on a network, यह data की definition हो गई, उसके बाद, क्या इस requirement data protection बिल की, तो according to the internet and mobile association of India, I-A-M-A-I, हैना तो यह क्या बता रहा है, I-A-M-A-I, digital in India reports 2019 बताती है, there are about 50 crore, लगबग, 50.4 crore active web users है, तो इंडिया में बहुत जाता data जनेरेट हो रहा है, इंडिया सबसे बड़ा online market after China, तो इतना जादा data हमारा, जोदी हम data protection बिल लेके नहीं आएंगे, तो कंपनिया मे इसको कर लेंगी, तो इस वज़े से बहुत ज़्यादा requirement इंडिया के इंडिया ते data protection बिल की है, large collection of the information about the individuals and their online habits has been, the large collection of the information, individual के बारे में बहुत ज़्यादा information को collect करना, उनकी online habits को जानना, ठीक है, और become an important source of profits, तो यह बहुत एक माध्यम बन गया है, profit को आपने भी देखा ह जाता है, उसमें भी फिर artificial intelligence को उप्योग मिले जाता है, फिर manipulate होने की संभावना हो जाती है, manipulation की संभावना बन जाती है, क्योंकि उनके पास आपका data होता है, तो इस वज़े से काफी हद तक यह company के profit का एक बहुत बड़ा माध्यम हो सकता है, और यह इसके वज़े से company काफ for invasion of privacy, because it can reveal extremely personal aspect of aspects, और आगे लिए करका है, companies, governments and political parties find it valuable, because they can use it, find the most convincing ways to advertise to you online, माला बताया जा रहा है कि, इसमें सबसे बड़ा बहुत बड़ा potential, माला बहुत बड़ा इसके कि यह भी है, कि जो भी आपका data, personal data होगा, उसको government, companies, government, companies, political parties, तो मिला के, आपको convince करने के लिए, य इस तरह से use मिले सकती ही, कि आपको, जिससे convince हो सको आपके, उस तरह से प्योग मिले जा सकता है, तो, it also is a potential avenue for invasion of privacy, because it can reveal extremely personal respect, और जिसको की misuse किया जा सकता है, companies की दोरा, governments की दोरा, और political parties की दोरा, और कुल मिला के, आपको ही, इसको feed करते हुए, और manipulation करते हुए, advertisement के आपको convince किया जा सकता है, किसी भी तरीके से, किसी भी काम को करने के लिए, convince किया जा सकता है, तो वो गल्त रहेगा, तो इन सबी चीजों के जैसे data protection की बहुत जाद requirement है, तो इसी के साथ हमारा आज का analysis हमापत होता है, इसी तरीके के अच्छा analysis के साथ, आप इस channel को subscribe कर सकते आगे भी हम मिलते रहेंगे, धन्यवाद